हेलो गाइज आज में शेयर करूंगे आपके साथ चिली पटेटो की रेसिपी जिसी बनाना भूती आसान है और ये खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है तो आप इसे अपने बच्चों को या महमानों को भी दे सकते हैं आप इसे एक बार धर पर पना लेंगे तो कभ इसे पहले हम लेंगे दो आलू उनको हमें अच्छे से दो लेना है उसके बाद हमें छील लेना यानि पील कर लेना है इनका हमें अच्छे तरीके से एकदम साफ छिल का उतार लेना है आलू आप जिप सोना भी ले सकते हैं या आप नूर्मल आलू आता है जो वह भी ले सकत इसमें कोई ऐसा नहीं कि आप कोई भी आलू यूज़ कर सकते हैं तो यह देखें मैंने चिलका उतार लिया है आलू का अब मैं इसे बीच में से बारिक बारिक कट करूँगे और हाँ गाईड आप मेरे चैनल पे नहीं है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसी नहीं नहीं रेसिपी वीडियो देखने के लिए और बैल आइकन को भी प्रेस कर ले जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें और रेसिपी कार देखने में भी अच्छा लगे या हम किसी महमानों को ये बच्चों को सर्फ करें तो देखने में भी एकदम मार्केट जैसा लगे और खाने में में बहुत ही ज़्यादा तेश्टी लगे आप एक बार इस तरीके से बना लेंगे ना तो आप कभी भी बाहर से नहीं लाएंगे तो ये देखें हम इस तरीके से आलू को कट करना है और दो आलू से पूरे परिवार के लिए चेली पटेटों बनके तयार हो जाते हैं तो आप ऐसे बनाएंगे तो आपके बचे कभी भी मार्केट जाना कि जित नहीं करेंगे तो ये देखें मैंने सभी को एक साथ काट लिया है तो अभी ने हम एक बलेट में करके इनको अच्छे से धोलेंगे तो गई मैं इने पानी में अच्छे से दो से तीन बार वोश कर लूगी तो ये देखे मैंने इनको अच्छे से धो लिया है तो चलिए अब आगे का प्रोसेस करते हैं तो अब मैंने गैस पर रख दी है एक भीगोना आप कोई भी बरतल लिए सकते हैं उसमें मैंने दो गलास पानी डाल दिया है पानी को हमें अच्छे से बोईल करना होगा तो हमें पानी में हलका साई देखी गरम उबालाने लगा है उसमें हम फूड कलर डाल देंगे इसमें मैं 3-4 डॉप्ल डाल दूगी आपके पास कोई भी फूड कलर है तो आप उसको डाल सकते हैं तो यह देखी इस तरीके से हम फूड कलर डाल के बनाएंगे जो की जो चिली पटेटो है उसमें फूड कलर ही डलता है और ही आपके पास फूड कलर नहीं तो आप उसको नोर्मली वी ऐसे बना सकते हैं फोड कलर इसकिप करके तो यह देखे अब यह अच्छे से गरम हो गया है पानी और हलका से उबाल गयाने लगा है तो हम इसमें आलो को डाल देंगे यह देखे मैं इसमें सभी आलो को डाल दोंगे और इसे हम अच्छे से चम्चे से चला लेंगे इसे हमें अच्छे से उबाल लाना है और हाँ गया आलो को हमें 80% ही पकाना होगा हमें आलो को पूरा नहीं पकाना है क्योंकि जादा आलो पक जाएगा तो वो बीज में से तूटने लगेगा तो इसे हमें 80% पकाना होगए और 20% जब हम इसे बाद में बनाएंगे तो ये उस टाइप पक जाएगा तो ये देखें और हमें इस तरीके से चेक कर लेना होगा तो आप देख सकते हैं हमारा जो आलू है वो अच्छे से पक गया है तो अब इसे हम निच्च उतार लेंगे और इसका पानी सारा निकाल देंगी तो ये देखें अब मैंने गैस पर रग दिये कड़ाई तो इसमें हम डालेंगे एक चमच ओयल ओयल को हमें अच्छे से गरम कर लेना होगा तो इसमें मैंने लिए है प्याज और सिम्ला मिर्च और इसमें लिए है मैंने जो हरे वाली प्याज आती है ना वो तो इसमें इनको मैंने बारिक-बारिक चोप कर लिया है यानि बारिक-बारिक कट कर लिया है तो इसमें हम अच्छे से गरम हो गया है तो इसमें हम प्याज को डाल देंगे तो इसे हम अच्छे से चलाएंगे और हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है यानि हमें प्याज को ज्यादा नहीं पकाना है इसे हमें हलका ही पकाना होगा तो ये देखें प्याज हमारी हलके से पक गई है तो अब इसमें हम springs morale में भी डाल देंगे और ये बागी के प्याज भी डाल देंगे तो इस तरीके से हम इसे चलाएंगे बत धियान दखना है हम जो इस जी डाली है इन्हें हमें ज्यादा नहीं पकाना होगा ज्यादा पकान इसे जो है खाने में टेस्ट नहीं आएगा तो हमें इस तरीके से चलाते रहना है तो इसमें हम एक चमच नमक डाल देंगे नमक आप स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं अब इसमें हम आदा चमच लाज मिर्च पावडर डाल देंगे वो इसे अच्छे से चला लेंगे यानि इसमें जो नमक मिर्च है वो अच्छे से लग जाए अब इसमें हम सोय सोस डाल देंगे ये मैंने एक चमच इसमें सोय सोस डाल दी है और अब इसमें वैनेगर डाल देंगे वाइट वैनेगर तो यह देखे एक चम्छी हम इसमें वाइट वैनेगर डालेंगे और अब हम लेंगे आदा कटोरी टोमेटो केचप क्योंकि जब हम चेली पटेटो बनानेते हैं तो उसमें टोमेटो कैचुप जरूर डालते हैं तब ही एकदब मार्केट जासा तेश्ट आता है तो यह देखे इस तरी के सच हम इसे चला लेंगे दो से तीन बार और फिर इसमें हम आलू डालेंगे जो हमने उनको पकाया था यानि उबाला था तो मैंने इनकालू का पानी निकाल ले दिया था छल्ली में चानके तो यह देखे इस तरी के से हम इने चलाते रहेंगे इने हमें ज़्यादा देर नहीं चलाना होगा तो अब इसमें हम जो हरी प्यास थे बारिक बारिक कट किया था उसको भी डाल देंगे और थोड़ी सी हम उसे बचा के रख लेंगे गार्णिशिंग के लिए तो ये देखें इस तरीके से हम इसे चलाते रहना है और हागाई इसे हमें धीमियाच पर ही पकाना होगा तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर रहा है एक दा मार्किट जैसा और ऐसा ही जितना आपको ये देखने में अच्छा लग रहा है उससे केगुना खाने में अच्छा लगेगा तो अब इसे अच्छे से पग गया तो नीचे उतार लेते हैं गैसे तो ये देखे मैंने प्लेटिंग कर दी है अब इसे हम खाने के लिए तैयार कर रहे हैं तो ये देखे इसमें मैंने गार्निशिंग के लिए जो प्याज बचा की रखी देना हरी वाली उसको डाल दिया है तो गाईज आपको ए रेसेपी वीडियो कैसे लगे मुझे कोमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर, कोमेंट करना बिल्कुल भी न भूले और मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो तो तब तक के लिए बाई बाई और हर हर महादेर और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लिए